Lala Hardayal. जन्म 14 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी। निधन 4 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस। Lala Hardayal का जन्म दिल्ली में गुरुद्वारा शीशगंज के पीछे स्थित चीराखाना मोहल्ले में एक कायस्थ परिवार में हुआ। उनकी माता भोली रानी ने तुलसीकृत रामचरितमानस एवं वीर पूजा के पाठ पढ़ाकर उदात्त भावना, शक्ति एवं सौंदर्य बुद्धि का संचार किया। उर्दू तथा फारसी के पंडित पिता गौरीदयाल माथुर दिल्ली के जिला न्यायालय में रीडर थे। उन्होंने अपने बेटे को विद्याव्यसनी बना दिया। सत्रह वर्ष की आयु में सुंदर रानी नाम की अत्यंत रूपसी कन्या से उनका विवाह हुआ। दो वर्ष बाद उन दोनों को एक पुत्र की प्राप्ति हुई, किंतु कुछ दिनों बाद ही उसकी मृत्यु हो गई। सन 1908 में उनकी दूसरी संतान एक पुत्री पैदा हुई। लाला जी बहुत कम उम्र में ही आर्य समाज से प्रभावित हो चुके थे। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के उन अग्रणी क्रांतिकारियों में थे जिन्होंने विदेश में रहने वाले भारतीयों को देश की आज़ादी की लड़ाई में योगदान के लिए प्रेरित व प्रोत्साहित किया। इसके लिए उन्होंने अमेरिका में जाकर गदर पार्टी की स्थापना की। वहां उन्होंने प्रवासी भारतीयों के बीच देशभक्ति की भावना जागृत की। काकोरी कांड का ऐतिहासिक फैसला आने के बाद मई सन 1927 में Lala Hardayal को भारत लाने का प्रयास किया गया, किंतु ब्रिटिश सरकार ने अनुमति नहीं दी। इसके बाद सन 1938 में पुनः प्रयास करने पर अनुमति भी मिली, परंतु भारत लौटते हुए रास्ते में ही 4 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को अमेरिका के महानगर फिलाडेल्फिया में उनकी रहस्यमय मृत्यु हो गई। उनके सरल जीवन और बौद्धिक कौशल ने प्रथम विश्व युद्ध के समय ब्रिटिश साम्राज्यवाद के विरुद्ध लड़ने के लिए कनाडा और अमेरिका में रहने वाले कई प्रवासी भारतीयों को प्रेरित किया।